थाना शागंज में अवैद संबंधों के चलते आरपीएफ कमांडेट के नीजी चालक की हत्या कर दी गई हत्यारे ने उसके शब को नौर्थ इदगा कलोनी में एक खाली जगे पर जमीन में दफन कर दिया गया संबार को पुलिस ने आरोपित को हिरासत में लेने के बाद उसके निशान देही पर शब वरामर कर लिया शागंज के नगला छवा निवासी नीरज आरपीएफ के कमांडेट का नीजी चालक था जो की बीती 25 जून से लापता था उसके लापता होने पर परिजनों ने उसे खोजने के सारे प्रयास की है जब वे नहीं मिला तो गुमशुदगी दर्ज कराई गई पुलिस को चानबीन के दोरान पता चला कि नीरज को आखरी बार सदर के सोहला निवासी विनोद के साथ देखा गया था इस पर पुलिस ने विनोद को पकड़ कर सकती से पूश्ताज की उसने नीरज की हत्या करके शब को दफनाने की जान करी दी मामले में SSP मुनिराज ने बताया कि आरोपित की निशान देही पर शब को जमीन खोद कर बरामत कर लिया गया है आरोपित से विस्तरत पूस्ताज की जा रही है उनने उसका एक साथ दारूपी आतोरस से उनका मारा है मारके बहल में गटा कोद के उसका अंदर दभा दिया था उसका अदबर बोड़ी साज जी अगांपर मोकी पर रही थी और उसका उपर रिट बड़ी एस्टेम किसाबने आम लोग निकल वा रहा है ऑर आगे कोस्पाटम करा आएंगे और उन्हों से पूसटास में निकल के आए विनोध को काना यह है विनोध को पतिनी के साथ मुरूज इसके लिए उन्हों घुसा मागव उसके गारदी इसने दिया तो इसको पर उन्हें नमक भी दालकर रखा है मेरा वाई आठ वजे डूटी करके लोट रहा था वो साथगी गाड़ी चलाता था जी यो साथगी मेरा वाई तर चलागया मेरे को अभी तर नहीं मालूं पड़ा लेकिन आम मालम पड़ा है तो बाड़ी मिलिए है डालेक्ट मेरे वेसे सूचना मिलिए कह दीए घर दिया मार दिया अधिया घरसे डूटी से आठ वजे लोट रहा था आप यह साम के आठ वजे की बाद में कु झाल झाल